Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। जैसा कि आपको पता है कि आपके जो असाइनमेंट हैं भोज के, यहाँ पर 25 जून से स्टार्ट हो चुके हैं डाउनलोड होना, और इसका मैंने बहुत सोल्यूशन करवा दिया है। यहाँ पर मैथ के पेपर भी डाल दिए हैं, BSc first year, second year, third year के, और साथ ही साथ बीए के भी यहाँ पर पेपरों का सोल्यूशन करवा दिया गया है मेरे द्वारा यहाँ पर। तो कुछ पेपरों का सोल्यूशन यहाँ पर नहीं हुआ है, तो उनका हम बहुत जल्द वीडियो लाने वाले हैं। यदि आपको इनका सोल्यूशन बहुत जल्दी चाहिए तो आपको इसके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हो गई फ़ोनपे की, तो आपको वहाँ जाकर फ़ोनपे पर कुछ रुपए करने पड़ेगा, एक अमाउंट आपको जो बता दिया जाएगा। आप जाकर टेलीग्राम पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप क्या कर सकते हैं कि इसके डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी होगी उससे आप जा सकते हैं, या फिर आप कमेंट में जाकर कमेंट कर दीजिएगा, तो आप उसमें भी मुझसे डिस्कसिंग कर सकते हैं, डिस्कस कर लीजिएगा कितने रुपए आपको करने हैं। तो आपको पूरे वीडियो का जितने भी आपके मतलब सब्जेक्ट हैं सभी का सोल्यूशन बहुत जल्द मिल जाएगा आपका। तो यहाँ पर आइए पेपर जो देखने वाले हैं हम इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आने वाले हैं हमारे इस वीडियो में, तो देख लीजिए कौन कौन से क्वेश्चनों का हम हल देखने वाले हैं। तो पहला प्रश्न हमारा रहने वाला है यहाँ पर तरंग कण द्वैत को समझाइए, और यहाँ पर अल्फा क्षय की व्याख्या कीजिए, कक्षीय कोणीय संवेग की को विस्तार से समझाइए, यानी विस्तृत समझाइए या विस्तृत कीजिए। इसके बाद रमन प्रभाव को समझाइए, और यहाँ पर गाइगर मूलर गणक को समझाइए। तो यहाँ पर इन क्वेश्चनों का हम हल देखने वाले हैं, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे कि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। साथ ही साथ आपको यदि सबसे पहले सोल्यूशन चाहिए तो आप बिल्कुल कमेंट में जाकर कमेंट कर लीजिएगा, जिससे आपको सभी पेपरों का जल्दी सोल्यूशन मिल जाएगा। आपको आपको वहाँ पर कुछ अमाउंट करना पड़ेगा। तो पहला क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं हम यहाँ पर। जो पहला क्वेश्चन हमारे यहाँ पर है प्रकाश की दुई, तो यहाँ पर द्वैती के प्रकृति के ऊपर है। तो पहले यहाँ से स्टार्टिंग करेंगे लिखना हम, यहाँ से दिया गया है सन 1924 में वैज्ञानिक लुइस डी ब्रोगली ने यह बताया कि द्वैती प्रकाश केवल प्रकाश नहीं होती है बल्कि सभी गतिशील द्रवों को भी होती है। ठीक है, मतलब यहाँ पर प्रकाश में ही नहीं होती है द्वैती गति, कणों में भी होती है। जबकि कोई अल्फा द्रव, हल्का द्रव कण उच्च वेग से गतिशील होता है तो उसके साथ कुछ तरंगें संबद्ध होती हैं, मतलब कि उसके साथ तरंगें भी उत्पन्न होती हैं यानी चलती हैं। इन्हीं तरंगों को द्रव तरंगें कहा जाता है। आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध से यदि एम द्रव्यमान का कण सी वेग से गति करे, सी मतलब होता है यहाँ पर प्रकाश की चाल से गति करे, तो ऊर्जा निम्नानुसार होगी, यानी ई बराबर एम सी स्क्वायर। ये आइंस्टीन का समीकरण था यहाँ पर ऊर्जा का। इसके बाद यहाँ कण के वेग को प्रकाश की चाल सी यानी वही वेग से तुल्य तुल्य माना गया है। फोटोन के लिए प्लांक का नियतांक क्या है, यहाँ पर ई बराबर एच भी, यहाँ पर समीकरण सेकंड हो जाएगा। और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं एच यहाँ पर क्या है, एक प्लांक नियतांक है, और भी क्या है यहाँ पर विकिरण की आवृत्ति। तो इतना लिख जाने के बाद आप यहाँ पर इसका समीकरण नोट डाउन करेंगे ये वाला, तो यहाँ पर देख लीजिए अच्छे से। तो समीकरण एक तथा दो से करेंगे आप यहाँ से, तो एक और दो को आप बराबर कर देंगे, दोनों ई बराबर थे तो दोनों बराबर करने के बाद क्या होगा आप यहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो सी है यहाँ पर स्क्वायर, तो यहाँ से एक सी को आप यहाँ पर बटे में पहुँचा देंगे इसके।
और बटे में पहुंचने के बाद आपका ये पता ही होगा आपको कि यहाँ पर एम सी किसका मान होता है, पी बराबर, यानी संवेग बराबर होता है यहाँ पर ये एम सी, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इसकी जगह पे पी रख लेंगे आप। पी के बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर जो आप इस साइड से इसे इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो इसका मान जो होता है सी बटे भी किसका होता है, लैम्डा का मान होता है, यानी तरंग दैर्ध्य का मान होता है। तो बस यहाँ पर तरंग दैर्ध्य का मान निकल आएगा लैम्डा, लैम्डा यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगा और ये यहाँ से यहाँ आ जाएगा इस प्रकार से, और आप इस प्रकार से इसे लिख लेंगे, ठीक है। यहाँ पर फिर यहीं पे आ जाएगा, यहाँ पर तरंग, यहाँ पर हो जाएगा द्रव तरंग का डी ब्रोगली, यहाँ पर तरंग दैर्ध्य। तो यहाँ पर यहाँ जाकर आपका ये समीकरण पूरा कंप्लीट हो जाएगा और इसके बाद आपका जो आंसर है यहीं पर आपका कंप्लीट हो जाएगा, यानी हमारा ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर हो चुका है। सेकंड क्वेश्चन था हमारा अल्फा क्षय किसे कहते हैं, तो अल्फा क्षय के ऊपर टिप्पणी लिखनी थी, तो अल्फा क्षय के बारे में पढ़ेंगे। वह रेडियो एक्टिव क्षय जिसमें हीलियम नाभिक यानी एच ई टू, ठीक है, यहाँ पर हीलियम उत्सर्जित होता है। उदाहरण के लिए लिखेंगे यहाँ पर यूरेनियम के ऊपर है यहाँ पर 238 यूरेनियम बानवे, यानी बानवे इसका हो जाएगा परमाणु क्रमांक और ये हो जाएगा इसका परमाणु द्रव्यमान का इतना यहाँ से थोरियम के लिए लिखा है। इसमें अल्फा क्षय का एक प्रचारित उदाहरण है। इस प्रक्रिया में हीलियम नाभिक उत्सर्जित होता है। तो यहाँ पर ये क्रिया देख लीजिए, ये क्रिया लिखी हुई है। तो यहाँ पर एक हीलियम नाभिक निकल जाता है। इसके बाद इसकी विशेषताएं हैं कुछ, तो विशेषताएं पढ़ लेते हैं। अल्फा क्षय की विशेषताएं। अल्फा क्षय में उत्पादित विघटनज नाभिक की द्रव्यमान संख्या क्षय होने वाले मूलक मूल नाभिक की तुलना में कम होती है, यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये कम होती है, चार कम होती है। तो यहाँ से देख लीजिए अच्छे से, नोट डाउन कर लीजिएगा इसको, ये दिया गया है, आप इसको पढ़ भी लीजिए अच्छे से। तो यहाँ पर ये दिए गए हैं इसके पॉइंट, तो आप यहाँ से यहाँ तक नोट डाउन कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर इतना नोट डाउन हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा, यानी कोणीय संवेग। तो कोणीय संवेग किसे कहते हैं, तो यहाँ से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। कोणीय गति में कोणीय संवेग स्थानांतरीय गति में रेखीय संवेग के समतुल्य राशि है। यह रेखीय संवेग के आघूर्ण को निरूपित करता है। किसी कण के रेखीय संवेग का किसी घूर्णन अक्ष के परितः आघूर्ण उस कण का उस कण का उस अक्ष के परितः कोणीय संवेग कहलाता है। यह एक सदिश राशि होती है, इसे एल के यानी सदिश एल यानी सदिश का वेक्टर यहाँ से से व्यक्त किया जाता है। इसका सूत्र होता है, ध्यान रखेंगे आप, कोणीय संवेग बराबर होता है रेखीय संवेग गुणित अक्ष के कण की लंबवत दूरी। यहाँ पर यह फॉर्मूला होता है। जैसे कि मान लीजिए कोई यहाँ पर एक चुंबक, यहाँ पर कोई क्षेत्र है, इसमें कोई यहाँ पर ऐसे रखा हुआ है कुछ भी, यहाँ पर मान लीजिए एक चालक तार रखा हुआ है, तो इसकी आप यहाँ से निकालेंगे तो यहाँ से इस प्रकार से दूरी निकाली जाएगी, यानी लंबवत दूरी, यानी एक टाउ बराबर भी फॉर्मूला होता है इसका, टाउ बराबर एक बल एक बल गुणित दोनों क्रिया रेखाओं के बीच की लंबवत दूरी होती है। तो इसी प्रकार का फॉर्मूला वो होता है। तो अब इसको समझ गए होंगे, अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए इसको। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसका। तो अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, चौथा। तो चौथा क्वेश्चन हमारा तो क्या था, रमन प्रभाव कैसे कहते हैं। तो रमन प्रभाव देख लेते हैं, रमन प्रभाव क्या दिया गया। जब किसी एक वर्णी अथवा लघु आवृत्ति परास वाले प्रकाश को किसी पारदर्शी माध्यम जैसे ठोस द्रव गैस से होकर गुजारा जाता है तो प्रकाश का कुछ भाग प्रकीर्णित हो जाता है। इस प्रकीर्णन प्रकाश का उच्च विभेदन क्षमता वाले स्पेक्ट्रोस्कोप से विश्लेषण से स्पेक्ट्रम में केंद्रीय तीव्र रेखा के दोनों ओर कुछ कम तीव्रता की रेखाएं प्राप्त होती हैं। केंद्रीय तीव्र रेखाओं की आवृत्ति आपतित प्रकाश की मूल रेखा की आवृत्ति के बराबर होती है, लेकिन इसके एक ओर कम तीव्रता वाली रेखाओं की आवृत्ति आपतित प्रकाश की आवृत्ति से छोटी होती है, जबकि दूसरी ओर की रेखाओं की आवृत्ति आपतित प्रकाश की आवृत्ति से बड़ी होती है। इन सभी रेखाओं को रमणीय रेखाएं कहते हैं, यानी इस घटना को क्या कहते हैं, रमन प्रभाव कहा जाता है। तो इसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन है पांचवा। तो पांचवा हमारे यहाँ पर है गाइगर का मूलक, जो यहाँ पर कण सिद्धांत दिया था तो उसके ऊपर है। तो यहाँ पर देख लीजिए, ये दिया गया है यहाँ से। तो चित्र में यहाँ पर डायग्राम बनाना था, चित्र में यहाँ पर पढ़ लेते हैं इसको क्या लिखा है। चित्र में गाइगर मूलक कण की संरचना प्रदर्शित है। चित्र देख के ही इसका। इसमें कांच की नली के अंदर तांबे का एक खोखला बेलन सी, जिसकी अक्ष पर लंबा जीरो दशमलव लगभग जीरो दशमलव जीरो पाँच मिलीमीटर एम एम मोटा टंगस्टन धातु का एक तार ये बेलन को अवरोध कर लगाता है। तो यहाँ से देख लीजिए अच्छे से, इस प्रकार से नोट डाउन करना है आपको। इतना हो जाने के बाद यहाँ तक नीचे करेंगे आप, यहाँ से ये यहाँ से कर लेंगे एंड तक, यहाँ तक पूरा टोटल पूरा कर लेंगे इतना। इसके बाद इतना नोट डाउन हो जाने के बाद डीसी घटक को गणक का यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर कर लेना है। इसके बाद आगे इसका जो शेष भाग है, जो चित्र बनाना है इसका, तो डायग्राम इस प्रकार से बना लेंगे आप। तो यहाँ से डायग्राम बना लेंगे इस प्रकार से आप बना लेंगे, एक बेलन हो जाएगा ये, ये डब्लू का इसका है, टंगस्टन तार दिया गया है ये। इसके बाद यहाँ से विकिरणों को प्रवेश कराना है और यहाँ पर ये वोल्टेज की यहाँ पर लगाई गई है बैटरी वगैरह, यहाँ पर ओम के ये तार लगाए गए हैं, यहाँ पर ये प्रवर्धक है यानी यहाँ पर रखे गए हैं। तो इस प्रकार से आपको बनाए। यहाँ पर ये पृथ्वी में संपर्क है। तो यहाँ पर किसकी क्रियाविधि पढ़ लेते हैं, क्या दी गई है। तो कार्यविधि है, जब कोई आयनन क्षमता वाला आवेशित कण नली के अंदर प्रवेश करता है तो वह नली में भरी गैस के परमाणु से टकराकर उसे आयनित कर देता है, जिससे जिससे इलेक्ट्रॉन धनायन युग्म युग्म उत्पन्न हो जाता है। इस युग्म का इलेक्ट्रॉन अक्षीय तार की ओर तथा धनायन नली की दीवार की ओर आकर्षित होता है। इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा इतनी अधिक होती है कि ये डायोड यानी नली की दीवारों पर पहुंचने से पूर्व यहाँ पर द्वितीयक आयनन करने लगते हैं। ठीक है, करते हैं तो यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा इसका आंसर। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पर दोबारा से एक बार देख लेते हैं सभी क्वेश्चनों को किस प्रकार से पूरा, तो अच्छे से देख लीजिए इसको। ये हमारा क्वेश्चन नंबर पाँचवा है और ये यहाँ पर चौथा था, ये तीसरा है, ये दूसरा क्वेश्चन है हमारा, ये पहले क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर है। तो अच्छे से देख लिया होगा आपने। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। यदि सोल्यूशन आपको चाहिए तो आप कमेंट में जाकर कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही साथ मैंने आपको बता दिया है कि आप इसके लिए कुछ आपको अमाउंट पे करना होगा, कितना करना है तो कमेंट में जाकर आप पूछ लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।